Hello students, I am Gurvinder Kaur, Senior Faculty at Abhimanu IAS. A very warm welcome all of you. First of all student, Happy New Year. You know, सभी स्टूडेंट्स को नए साल की बहुत सारी बधाइयाँ और ये साल I wish कि ये साल आपके लिए बहुत सारी प्रॉस्पेरिटी और आपके जो ड्रीम्स हैं वो कंप्लीट हों, राइट, वो फुलफिल हों, जो भी आपकी अचीवमेंट्स हैं, राइट, जो भी आप लाइफ में जो भी आप अच्छा करना चाहते हैं, राइट, वो सारी विशेज़ आपकी कंप्लीट हों। मेरी बेस्ट विशेज़ स्टूडेंट्स आपके साथ रहेंगी, राइट। तो इसी के साथ स्टूडेंट हम अपना न्यू सेशन स्टार्ट करते हैं PCS Exam 2024 के लिए। That is a importance of revision, right. Students का बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न रहता है स्टूडेंट्स को कि मैम रिवीजन किस तरीके से करें या रिवीजन करने से क्या बेनिफिट हैं। बहुत बार बच्चे जो हैं वो पढ़ तो बहुत कुछ लेते हैं, राइट, करंट अफेयर भी पढ़ लिए, स्टैटिक भी पढ़ लिया, पॉलिटी पढ़ ली, ज्योग्राफी पढ़ ली, साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी कर ली, जनरल साइंस भी कर ली, इकॉनमी, इन्वायरमेंट सब कर लिया, हिस्ट्री तक कर ली। बट होता क्या है, थोड़े टाइम बाद वो भूलना शुरू कर देते हैं या फिर जब वो एग्ज़ाम में बैठते हैं तो आता तो उनको बहुत कुछ होता है, राइट, आ तो सभी रहा होता है, सभी टर्म से वो फेमिलियर होते हैं, बट फिर भी उनके बहुत सारे क्वेश्चंस गलत हो जाते हैं स्टूडेंट, और उसके पीछे का जो मेन रीज़न होता है that is lack of revision, right. तो इसी सेशन पे स्टूडेंट, इसी टॉपिक पे हम आज बात करेंगे स्टूडेंट की रिवीजन किस तरीके से करनी चाहिए, क्या बेनिफिट्स हैं रिवीजन के, राइट। ओके, ठीक है जी। तो बात करते हैं स्टूडेंट इंपॉर्टेंस ऑफ रिवीजन की। First of all student, as you already know कि नोटिफिकेशन हमारी आउट होने वाली है for the punjab civil services। अब कोई भी स्टूडेंट मेरे से ये ना कहे कि मैम नोटिफिकेशन नहीं आएगी इस साल, तो you are absolutely wrong student. Notification इस साल आएगी और ये गवर्नमेंट ने अब कंफर्म कर दिया है, ठीक है। गवर्नमेंट ने ये कंफर्म कर दिया है कि इस साल जो हमारा एग्ज़ाम है पंजाब पीसीएस का वो हो रहा है, ठीक है जी। तो ठीक है स्टूडेंट, तो आप तैयारी अपनी कंटिन्यू रखना, ठीक है जी। तो बात करते हैं student, the process of revision is essential, why, क्यों करनी चाहिए स्टूडेंट रिवीजन, इसका प्रोसेस क्यों इसेंशियल है, इसको समझते हैं। तो स्टूडेंट मैंने यहाँ पे दो लाइनें लिखी हैं, एक्चुअल में दो सेंटेंस लिखे हैं यहाँ पे, ठीक है, जो डिफाइन करते हैं हमारी abhimanu IAS, हमारी रिवीजन को, ठीक है। कहता है it is the opportunity to take step back, to take step back and examine your work with a critical eye, looking for ways to improve clarity, sentence clarity, sentence structure and overall effectiveness. See here student, रिवीजन क्या चीज़ है स्टूडेंट? रिवीजन एक ऐसा कॉन्सेप्ट है स्टूडेंट, ठीक है, जो भी आप पढ़ते हो, जो भी, चाहे फिर वो आपने क्लास में पढ़ा, आपने घर पे बैठ के पढ़ा, आपने कोई भी काम किया, आपने कोई टॉपिक पढ़ा, मैं किसी सब्जेक्ट के बारे में यहाँ पर्टिकुलर मेंशन नहीं करूँगी, कोई भी सब्जेक्ट हो सकता है। जब आप उसको एक बार पढ़ लेते हो, फॉर एग्जाम्पल आपने उसको पढ़ा, फिर आपने उसके नोट्स बनाए, ठीक है, उसको देख देख के ही आपने नोट्स बना लिए, ठीक है। रिवीजन का मतलब ये होता है स्टूडेंट कि आप वापस से स्टेप बैक करते हो, वापस से जाते हो अपने कॉन्सेप्ट के ऊपर, और जो आपने लिखा है उसको आप थोड़ा ध्यान से एनालाइज करते हो कि हाँ जी, जो मैंने लिखा क्या ये इफ़ेक्टिव है, जो मैंने लिखा क्या ये सही लिखा मैंने, जो मैंने सेंटेंस बनाया, फॉर एग्जांपल आप मेंस की प्रैक्टिस कर रहे हैं, राइट, आपने क्वेश्चन लिखा, क्वेश्चन लिखने के बाद आपने क्या किया, उस क्वेश्चन को देखा, ठीक है, आपने क्वेश्चन लिखा और आपने छोड़ दिया, राइट, आपको लगा कि आपने बहुत सही क्वेश्चन लिखे, राइट, बट स्टूडेंट जब आप उसको वापस से जाके देखते हो एक क्रिटिकल आई से, राइट, उसको आप क्रिटिकल तरीके से देखते हो कि हाँ जी इसमें क्या गलतियाँ हैं, क्या मैंने सेंटेंस सही तरीके से बनाया, क्या ये इफेक्टिव वे से जो मैं एक्सप्रेस करना चाहती हूँ या मैं करना चाह रही हूँ अपने व्यू, व्यू पॉइंट को, पॉइंट ऑफ व्यू को, क्या वो सही है इसमें, क्या वो मैंने सही से एक्सप्रेस किया, ठीक है, उसी चीज़ को हम रिवीजन कहते हैं स्टूडेंट, ठीक है जी। तो क्या है इसके बारे में थोड़ा हम डिटेल में बात करते हैं। सी हेयर स्टूडेंट, रिवीजन एक तरीके से स्टूडेंट जैसे हमारी स्टडी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, बिल्कुल वैसे ही हमारी रिवीजन भी कंसिस्टेंसी तरीके से होनी चाहिए। अच्छा, तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे से ये हुआ कि ठीक है मैम, रिवीजन तो हमें समझ में आ गई, लेकिन आप मुझे ये बताओ कि इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, क्या इंपॉर्टेंस है रिवीजन की, तो उसकी बात करते हैं स्टूडेंट। सबसे पहले तो स्टूडेंट आपके माइंड में क्लैरिटी आती है, आपके माइंड में ना स्टूडेंट एक क्लैरिटी आती है कि हाँ जी जो आप कर रहे हो क्या वो सही है, जो आप कर रहे हो क्या वो सही तरीका है उसको करने का, ये आपके माइंड में क्लैरिटी आती है एक रिवीजन के थ्रू, ठीक है जी। सेकेंड चीज स्टूडेंट, आपकी कंसिस्टेंसी बनाने में ये बहुत हेल्प करते हैं। कई बार क्या होता है ना स्टूडेंट, आप पढ़ते जाते हो, पढ़ते जाते हो, पढ़ते जाते हो, पढ़ रहे हो, बस पढ़ ही जा रहे हो, पढ़ ही जा रहे हो, आज न्यू कॉन्सेप्ट, आज ये कॉन्सेप्ट, आज वो कॉन्सेप्ट, ठीक है। फिर एक टाइम पे आपको ना जब आप एमसीक्यू उसको अटेम्प्ट करोगे या मान लो आप मेंस का क्वेश्चन लिख रहे हो, आपको समझ ही नहीं आएगा कि मैं, मैं कहाँ से करूँ, क्योंकि आपके पास कंटेंट बहुत हो गया स्टूडेंट, आपके पास इतना कंटेंट हो गया, इतना सारा, बट उसको लिमिट जो है ना स्टूडेंट, उसको लिमिट अगर आप कर सकते हो तो वो आप सिर्फ रिवीजन के थ्रू कर सकते हो।
Because student जब आप रिवीजन करते हो ना उस कॉन्सेप्ट की, तो आपको उसमें से बहुत सारी चीज़ें पता चलती हैं, राइट। ऐसी चीज़ों के बारे में पता चलता है कि हाँ जी ये ये इम्पॉर्टेंट है, राइट। बहुत सारी आपको ऐसी चीज़ें उसमें से मिल जाएंगी जो आपको इन्फॉर्मेटिव, इन्फॉर्मेटिव लगेंगी, जो आपको इम्पॉर्टेंट लगेंगी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और उन्हीं को आगे आप फर्दर कंसिस्टेंट तरीके से उनको आप लेके जाओगे आगे, राइट। इसका मैं एग्जांपल देती हूँ आपको, बेस्ट एग्जांपल है फॉर एग्जांपल पॉलिटी। पॉलिटी की लक्ष्मीकांत सबने पढ़ी होगी, एक ही हमारी स्टैंडर्ड बुक है, लक्ष्मीकांत सबने पढ़ी होगी। आपको लगता है स्टूडेंट कि वो लक्ष्मीकांत अगर आप दस बार भी पढ़ लो तो आपको सारी लक्ष्मीकांत एकदम ऐसे छपी जाएगी आपके माइंड में? नहीं छपेगी। बट स्टूडेंट उसकी, उसको करने का एक तरीका है स्टूडेंट, उसको, उसको लेके जाने का एक तरीका है, उसको करने का। कैसे? रिवीजन करके। क्योंकि जब आप नोट्स बनाते हो, आपने जब चैप्टर वाइज नोट्स बनाए, फिर जब स्टूडेंट आप उनकी रिवीजन करते हो, रिवीजन करते हो, तब उसमें से आप क्या करते हो, उसमें से बहुत सारी चीज़ों को आप सेपरेट कर लेते हो, आप फिल्टर आउट कर लेते हो। सही टर्म इसके लिए रहेगी फिल्टर आउट। आप उसको फिल्टर आउट कर लेते हो कि हाँ जी ये इंपॉर्टेंट है और ये इंपॉर्टेंट नहीं है, और फिर स्टूडेंट उसको आप फाइनली अपनी नोटबुक में नोट करते हो। ठीक है जी, फाइनली आप उसको नोटबुक में नोट करते हो। ठीक है, तो स्टूडेंट अल्टीमेट जो आपको क्लैरिटी दे रही है ना आपके एग्जाम से रिलेटेड, ठीक है, वो आपको रिवीजन ही दे रही है। ठीक है, बहुत ज़्यादा वास्ट है स्टूडेंट जीएस, बट उसको लिमिट करने में आपको रिवीजन ही उसको एक लिमिट कर सकती है। क्योंकि जब आप रिवीजन करते हो स्टूडेंट किसी भी कॉन्सेप्ट की, आपको समझ में आता है कि हाँ जी अब इसके अंदर से, मतलब एक तरीके से जब आप पहली बार रीडिंग लेते हो ना स्टूडेंट, तो आप रफली पढ़ते हो, बट जब आप second time, third time, fourth time जब आप चीज़ों को पढ़ते हो ना स्टूडेंट, तो आप उसको फिल्टर करते जाते हो। ठीक है, तब आप उसको फिल्टर करते जाते हो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। फॉर एग्जाम्पल मान लो आपने प्रेसिडेंट का चैप्टर पढ़ा, प्रेसिडेंट के बारे में आपने बहुत कुछ पढ़ा होगा स्टूडेंट लक्ष्मीकांत में, बट लास्ट में जो आपको इन्फॉर्मेटिव लगता है कि हाँ जी सबसे पहले कौन बन सकता है प्रेसिडेंट, कितनी एज क्राइटेरिया, एलिजिबिलिटी कितनी है, एजुकेशन का क्या उसमें होना चाहिए, ठीक है, अच्छा कौन कौन से उसके पास पावर्स हैं, ठीक है, और इस तरीके से आप एक चार्ट तैयार कर लेते हो। अब आपको पता है स्टूडेंट की प्रेसिडेंट की इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेटिव इंफॉर्मेशन कौन कौन सी है।
ये ऐसा कभी नहीं होगा स्टूडेंट कि आपने पहली बार प्रेसिडेंट बना बना, पढ़ा और आपने नोट कर लिया, नहीं, ऐसा नहीं होगा। जब आप उसको बार बार रिवाइज करोगे ना स्टूडेंट, तब जाके आप उसका, उसको, आपको उसके अंदर जो इंफॉर्मेटिव है, जो भी ऐसी इंफॉर्मेशन जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत क्रिटिकल है, फिर आप उसको नोट डाउन करोगे। ऐसे तो अगर आप सब कुछ नोट डाउन करने लगे तो आपने तो एक तरीके से लक्ष्मीकांत को रेप्लिकेट कर दिया अपनी नोटबुक के ऊपर और आपने कुछ नहीं किया स्टूडेंट। ठीक है, ओके, ठीक है, ये बात क्लियर हुई आपको स्टूडेंट मेरी, यस और नो? ठीक है, अब हम आते हैं स्टूडेंट की रिवीजन करनी कैसे चाहिए। What is the best method to revise your concept, क्या मेथड है? तो स्टूडेंट मैं आपको वो बच्चों की तरह टू थ्री सेवन एट वाला कोई फॉर्मूला नहीं बताने वाली हूँ, मुझे वो आपको बताना ही नहीं है और ना ही वो फॉलो होता है। ठीक है, मेरे से तो कभी हुआ नहीं, आप कर लो तो बेटर है। ठीक है, क्योंकि हम कोई चैप्टर वाइज तो यहाँ रिवाइज कर नहीं रहे हैं। तो जो करेक्ट मेथड है ना स्टूडेंट, वो ये है कि फॉर एग्जाम्पल मान लो, चाहे आप क्लास में पढ़ते हो, चाहे आप कहीं से कोचिंग ले रहे हो, चाहे आप खुद से क्यों नहीं पढ़ रहे, कोई भी मान लो आपने टॉपिक पढ़ा, उसके साथ साथ जो स्टूडेंट जो आप नोट्स बनाते हो, नोट्स चाहे आप बनाते हो चाहे आप नहीं बनाते, फॉर एग्जाम्पल आप करंट अफेयर पढ़ रहे हो, आपने नोट्स नहीं बनाई, राइट, आपने नोट्स करंट अफेयर के नहीं बनाए, कौन बनाता है करंट अफेयर के नोट्स? नहीं बनाते, है ना, जो सिर्फ बस एक पर्टिकुलर करंट अफेयर्स होते हैं उन्हीं की बनाते हैं, जैसे गवर्नमेंट स्कीम्स हो गई, कोई इंपॉर्टेंट कोई इवेंट हो गया, ठीक है, उसी को लिखते हैं, कोई स्पोर्ट्स का इवेंट है उसको आप लिख लेते हो नोटबुक के ऊपर, ठीक है, ओके। फिर क्या करो स्टूडेंट, इसको नेक्स्ट डे, नेक्स्ट डे जब आप न्यू टॉपिक स्टार्ट करो, नेक्स्ट डे जब आप बैठो और न्यू टॉपिक स्टार्ट करने वाले हो तो अपनी नोटबुक को खोलो और उसको करो रिवाइज, उसको करो रिवाइज, और फिर आप अपना न्यू टॉपिक स्टार्ट करो, न्यू टॉपिक स्टार्ट करो। इसके बाद क्या है स्टूडेंट, मेरा वैसे मेरा ये पर्सनल मतलब मेरा ये मतलब मैंने ऐसा एक पर्सनल मेरा खुद का राय, आपका कुछ भी हो सकता है student according to your capability. जैसे मेरा रहता था कि seven days a week, seven days a week मैं एक दिन ऐसा ज़रूर रखती थी वीक के अंदर, वन डे वीक के अंदर मैं ऐसा एक दिन ज़रूर रखती थी स्टूडेंट, वन डे, कोई भी, चाहे संडे वाले दिन रख लो, संडे वाले दिन रखती थी मैं तो ज़्यादातर, आप कोई भी दिन रख सकते हो। उस दिन मैं कोई भी न्यू कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ती थी, कोई भी नहीं पढ़ती थी, कुछ भी नहीं पढ़ती थी मैं न्यू, कोई न्यू टॉपिक नहीं उठाना, कोई न्यू चैप्टर नहीं उठाना। मैं क्या करती हूँ, वो जो आपका कॉन्सेप्ट, जो भी आपका यू नो जो भी आपने पढ़ा है पूरा महीना, जो सॉरी पूरा जो वीक आपने पढ़ा है, उसको क्या करो, एक जगह पे कंपाइल करो। जैसे मान लो आपके पास पांच नोटबुक्स हैं, उन फाइव नोटबुक्स को जो भी आपने करंट अफेयर पढ़ा उसको आप क्या कर लो, पास में रख लो, ठीक है। जो भी इंपॉर्टेंट, ऐसे नहीं कि न्यूज़पेपर इकट्ठे करके रख लो, नहीं, अगर आपने कोई चीज़ लिखी है करंट अफेयर से रिलेटेड न्यूज़ नोटबुक के अंदर, सिर्फ वही, ठीक है। तो इन सबको उठा के मैं इनको करती थी रिवाइज। अच्छा, उस दिन एक तो मेरे ऊपर वर्कलोड भी कम हो जाता था, क्योंकि मैंने क्या करना, सिर्फ रिवीजन करनी, दो तीन घंटे में मैं सारा कुछ रिवाइज कर देती थी, ठीक है। दो तीन घंटे में रिवाइज किया, फिर क्या करना है, एक टेस्ट उठाना है मुझे, एक टेस्ट। जैसे मान लो आपने पांच, वैसे तो स्टूडेंट मान लो आपने, आप दो तीन सब्जेक्ट इकट्ठे पढ़ रहे हो, है ना, दो सब्जेक्ट आप स्टैटिक के पढ़ रहे हो, एक करंट अफेयर कर रहे हो, ठीक है। तो आपके पास टोटल थ्री थिंग्स हो गई, थ्री चलो चार लगा लो, एक आप एक्स्ट्रा न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ लो, वहाँ से भी आपने कुछ नोट किया है, तो उन चारों को रिवाइज़ किया मैंने तीन चार घंटे लग के। फिर मैंने क्या करना है, एक टेस्ट उठाना है, ठीक है। टेस्ट मैं वीक में और भी देती थी, बट इसमें मैं टेस्ट के थ्रू ज़रूर करती थी। टेस्ट उठाया, कोई भी ऑल्टरनेट उठा लेती थी वीक पे, जैसे एक वीक मैं करंट अफेयर का टेस्ट देती थी, दूसरे वीक में आप अपना स्टैटिक का पोर्शन का दे सकते हैं, जो भी आपको कंफर्टेबल लग रहा है और जो भी उस टाइम पे जो भी सेंस बन रही है, राइट। उस टेस्ट को मैंने लगाना है, राइट। उस टेस्ट को लगाने के बाद स्टूडेंट मैंने क्या करना है, उस टेस्ट को अच्छे से कर लेना रिवाइज। उस टेस्ट को भी मैं रिवाइज करती थी उसी दिन, उसी दिन मैंने उस टेस्ट को पहले सॉल्व करना है, जितने मेरे मार्क्स आए, उसके बाद मैंने उसकी आंसर की देखनी है। आंसर की देखने के बाद मैं उसको वहीं पे कॉन्सेप्ट को रिवाइज करके अपनी नोटबुक में, अगर मुझे लगता था कि हाँ जी यहाँ से कोई न्यू कॉन्सेप्ट निकला है, तो मैं उसको निकाल के ओवर कर देती थी, मतलब निकाला, पढ़ा, लिखा, नोट डाउन किया एंड दैट्स इट, ठीक है। एंड आफ्टर दैट मेरा ब्रेक हो जाता था शाम के टाइम पे, राइट, फोर टू मतलब टू टू थ्री आवर मेरे पास आराम से बच जाते थे, उसमें आप ब्रेक ब्रेक ले सकते, ठीक है। आपका ब्रेक भी हो गया सेवन डेज़ में और आपका रिवीजन का भी हो गया। मैं मतलब ऐसा था कि मैं, ऐसा नहीं था कि मैं डेली मतलब बहुत सारी रिवीजन पे टाइम जाया कर रही हूँ, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना। तो ये मेथड आप भी यूज़ कर सकते हैं स्टूडेंट, मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से ये मेथड बहुत अच्छा है कि सबसे पहले स्टूडेंट आप टॉपिक वाइज पढ़ो डेली, जो भी आप नोटबुक में नोट कर रहे हो उसको नेक्स्ट डे उसको एक बार एक बार के लिए उससे गो थ्रू करो, उसको रिवाइज ज़रूर करो। अगर आप चैप्टर पढ़ रहे हो तो पहले पीछे वाला चैप्टर आप देख लो अच्छे से, उसको रिवाइज कर लो। फिर क्या करो, सेवन डेज में आप एक दिन ऐसा ज़रूर रखो जिसमें आपने जितना भी पढ़ा है, जो भी आपने पढ़ा है उसको आप करो रिवाइज और एक टेस्ट ज़रूर लगाओ। कितने टेस्ट लगाने हैं? वन टेस्ट। तो क्या किया मैंने, सेवन सिक्स डेज हुई ना, सिक्स डेज की मैंने की रिवीजन।
ठीक है, उसको क्रिटिकली किया मैंने एनालाइज। अगर मैंने मेंस की प्रैक्टिस की है, मेंस का मैंने क्वेश्चंस लिख के देखे हैं, मेरे पास सिक्स क्वेश्चन है, सेवन क्वेश्चन है, टेन क्वेश्चन है, मैं उन सारे क्वेश्चंस को ध्यान से उसको देखो, आप देखो कि उसमें आपने क्या गलती की, कितना आपका इम्प्रूवमेंट हुआ है। सबसे बड़ी बात इम्प्रूवमेंट ज़रूर देखना है कि यार कितना इम्प्रूव हो चुका है, ठीक है। और उसके बाद आप एक लगाओ टेस्ट वीक का, वीकली जो भी आपका टेस्ट है, चाहे फिर वो क्लास टेस्ट है, आपका खुद का टेस्ट है, आपने कोई टेस्ट सीरीज ली हुई है, आप उसका एक टेस्ट अटेम्प्ट करो और उसको करो उसी टाइम पे रिवाइज। एंड आफ्टर that जो भी आपके पास टाइम बचे, ठीक है, उसको आप अपने लिए यूज़ कर सकते हैं, अपने एक्स्ट्रा करिकुलम के लिए। खेलना है उस दिन खेल लो, राइट, कोई मूवी देखनी है मूवी देख लो, बाहर एंटरटेन करना है, फ्रेंड्स के साथ जाना है तो आप उसको उसमें भी जा सकते हो। तो इस पर सेवन डेज़ का स्टूडेंट आपका क्या हो गया स्टूडेंट, एक तो वन वीक का आपका वर्कलोड हो गया ख़त्म, ठीक है, और एक आपका यहाँ पे आपका रिवीजन भी होगी और आपको सेटिस्फेक्शन भी होगी कि हाँ जी आपने हर चीज़ रिवाइज कर ली है, ठीक है। और एक चीज़ और स्टूडेंट ऐसा भी कर सकते हो कि मंथली रिवीजन भी कर सकते हो। मंथली रिवीजन ये क्या होती है स्टूडेंट, मंथली रिवीजन कैसे होती है कि बिल्कुल मंथ के लास्ट में, फॉर एग्जांपल उस दिन ट्वेंटी नाइन डेट है, थर्टी है, थर्टी फर्स्ट है, तो आप दो दिन ऐसा कर सकते हो कि दो दिन में जो आपने पूरा वन मंथ जो भी आपने पढ़ा है, एक तो ना स्टूडेंट सबसे पहले आप जो भी पढ़ते हो आप अपने कैलेंडर में नोट डाउन करते जाया करो। आपके पास एक कैलेंडर होना चाहिए, ठीक है, एक बड़ी सारी शीट होनी चाहिए जिसके ऊपर जो भी आप पढ़ रहे हो उसको आप मेंशन करो कि आपने कितना पढ़ा, कितने घंटे लगाए और कितना आपने आउटपुट निकाला, कितनी आपकी प्रोडक्टिविटी रही, सो that आप उस चार्ट को देख के और ज़्यादा अपने आप को मोटिवेट कर सको। मोटिवेशन बाहर से नहीं मिलती स्टूडेंट, अपने अंदर से आती है वो, ठीक है, और उस चार्ट को देख देख कर आएगी आपको। उस कैलेंडर के हिसाब से जो भी आपने टॉपिक्स पढ़े हैं, जो भी आपने नोट डाउन किया, एक डायरी के अंदर आप नोट करते जाइए, ठीक है, कि आपने कितने टॉपिक पढ़े फर्स्ट डे से लेकर जब थर्टीएथ डे आया तब तक आपने कितने टॉपिक्स पढ़े, ठीक है, कितना करंट अफेयर इकट्ठा you know आपने कवर किया, कितना आपने you know आपका स्टैटिक पोर्शन कवर हो गया, पॉलिटी खत्म हो गया, ज्योग्राफी हो गया, साइंस एंड टेक्नोलॉजी जो भी हो गया। तो लास्ट में मंथ के टू डेज आप उस सब की जो है वो एक ही बार में रिवीजन कर सकते हैं। दो दिन लगाइए स्टूडेंट उसको रिवीजन को कंप्लीट करने में, ठीक है, राइट, तो आपकी रिवीजन हो जाएगी, ठीक है स्टूडेंट। तो इसी के साथ स्टूडेंट हमारा रिवीजन का कॉन्सेप्ट यहाँ पे ओवर हो जाता है। तो सी ईयर स्टूडेंट, मेरा काम है आपको गाइड करना, ठीक है। अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है, पीसीएस की कर रहे हैं, किसी की भी रिवीजन कर रहे हैं, आप यूपीएससी की क्यों नहीं प्रिपरेशन कर रहे, रिवीजन का ये मेथड सबसे बेस्ट मेथड है और सबसे प्रैक्टिकल एप्लीकेबल मेथड है ये। आप इसको करके देखिए स्टूडेंट, ठीक है। ड्यूएबल भी बहुत है, आपके ऊपर बहुत ज़्यादा बर्डन भी नहीं है, ठीक है। आपको डेली बेसिस पे जब आप बस जो आप कर रहे हो आप बस वही कीजिए, ठीक है, बस उसका मोड चेंज कर दीजिए आप, ठीक है। कंसिस्टेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है और उसको एक डिसिप्लिन वे में करना बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने तीन चार दिन पढ़ लिए, चलो आज रिवीजन का मन है चलो कर लेते हैं, नहीं, एक पर्टिकुलर टाइम डेडिकेट होना चाहिए आपकी रिवीजन को लेकर कि हाँ जी इस पर्टिकुलर डे को, इस पर्टिकुलर टाइम को मुझे रिवीजन करनी है जो भी मैंने पीछे पढ़ा है। तो इससे तीन चार चीज़ें आपके माइंड में बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी। पहला, आप कितना पढ़ रहे हो, दूसरा, आपने कितने टॉपिक्स कवर किए, तीसरा, आपकी नोटबुक में आपने लिखा क्या है, राइट। नहीं तो आपके साथ बिल्कुल वही बनेगी जैसे स्टूडेंट के साथ बाकियों के साथ बनती है कि उनको ये नहीं पता होता एग्जाम के पास आके कि ये मेरी नोटबुक है, इसमें मैंने लिख क्या दिया है, क्योंकि उस टाइम पे तो वो लिखते जाते हैं, लिखते जाते हैं, लिखते जाते हैं, पर लास्ट में जब उठाते हैं तब खुद की नोटबुक समझ में नहीं आती उनको कि यार ये मैंने कहाँ से लिख लिया, ठीक है। वो फिर से वापस से बुक्स पे जाते हैं, वापस से मत्था पच्ची करते हैं कि यार क्या कॉन्सेप्ट है, क्या वर्ड लिख रखे हैं मैंने, क्योंकि आपने रिवाइज नहीं किया ना। मेन प्रॉब्लम is that कि आपने रिवाइज नहीं किया कॉन्सेप्ट्स को। जब आप कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज नहीं करोगे it means lack of clarity, ठीक है। आपको आपके एग्जाम की क्लैरिटी नहीं है स्टूडेंट, बस आप कर रहे हो जैसे सब कर रहे हैं बस वैसे ही आप कर रहे हो। तो गधा मजदूरी नहीं, इसी को स्टूडेंट स्मार्टनेस कहते हैं, इसी को स्टूडेंट स्मार्टनेस कहते हैं। स्मार्टनेस इसी को कहते हैं, और कोई स्मार्टनेस की कोई डेफिनेशन नहीं है स्टूडेंट, इसी को कहते हैं। जब चीज़ों को आप पाइल अप ना करके, जब आप चीज़ों को स्टूडेंट मैनेज करते हो, उनको आप मेंटेन करना सीख जाते हो, राइट, बस समझ लीजिए आपकी लाइफ में क्लैरिटी आ चुकी है, ठीक है, ओके। तो revision is the key of success student. तो आप रिवीजन कीजिए, रिवाइज कीजिए अपने जो भी कॉन्सेप्ट हैं, right. Okay student, I think कि आपको ये बहुत ज़्यादा हेल्पिंग होगा। आप जो भी आप पढ़ रहे हैं, जो आप पीसीएस की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उसमें आपको ये बहुत हेल्पफुल रहेगा, राइट स्टूडेंट। ओके ओके, ठीक है जी। तो इसी के साथ स्टूडेंट हमारा न्यू बैच भी स्टार्ट होने जा रहा है for PCS exam from fifteenth Jan 2024।
हमारा न्यू बैच स्टार्ट होने जा रहा है स्टूडेंट फॉर PCS exam. तो जो भी स्टूडेंट इस टाइम पे ग्रेजुएशन फाइनल ईयर में है या ऑलरेडी यू नो पीसीएस की प्रिपरेशन करने का वो प्लान कर रहे हैं, राइट, तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप abhimanu में कांटेक्ट कर सकते हैं, राइट, इवन मेरे से बात भी कर सकते हैं अगर आपने पहले प्रिपरेशन कर ली है, अभी जस्ट आपको गाइडेंस की नीड है, टाइम मैनेज से रिलेटेड, स्केड्यूल से रिलेटेड, किसी पर्टिकुलर एक टॉपिक में आपको प्रॉब्लम आ रही है, किसी सब्जेक्ट में आपको प्रॉब्लम आ रही है, ओके, तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं स्टूडेंट, ठीक है जी, ओके। इवन ऑफलाइन विजिट भी कर सकते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे विजिट भी करते हैं गाइडेंस के लिए, ठीक है। तो गाइडेंस के लिए हम कोई फ़ीस चार्ज नहीं करते, ठीक है, और ऐसा भी नहीं है कि मैं स्टूडेंट को बोलूँ कि हाँ जी आप कोई कोर्स परचेज़ कर लिया, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है, ठीक है। तो टीचर स्टूडेंट का वो जो रिलेशन होता है गुरु और वो शिष्य वाला, वो बना रहना चाहिए, ठीक है, ओके, ठीक है जी। तो इसी के साथ हमारा न्यू बैच मैंने आपको बता दिया, फिफ्टीन जैन से स्टार्ट है। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है जी, okay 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 students, thank you, thank you so much, have a nice day.